उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार के दूसरे कार्यकाल के आज सौ दिन पूरे हो गए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपनी सरकार के दूसरे कार्यकाल के सौ दिन के कामकाज का रिपोर्ट कार्ड पेश किया। इस दौरान लोक भवन में सीएम योगी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सरकार के कार्यों का ब्यौरा प्रस्तुत किया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सरकार के कामकाज के सौ दिन पूरे होने पर कहा कि हमारी सरकार के दूसरे कार्यकाल के सौ दिन जनता की सेवा, सुरक्षा और सुशासन को समर्पित रहे हैं। यही कारण है कि पहले विधानसभा चुनाव में प्रचंड बहुमत, फिर विधान परिषद चुनाव में जीत और अभी हाल ही में आजमगढ़ और रामपुर में हुए लोकसभा उपचुनाव में भाजपा की जीत सरकार पर जनविश्वास का प्रतीक है।
जिस उद्देश्य से अपना आशीर्वाद दिया था, जीत का वह सिलसिला जनविश्वास का प्रतीक तो था ही, वह निरंतर नित नए प्रतिमान स्थापित कर रहा है। प्रदेश के अंदर दो महत्वपूर्ण लोकसभा के उपचुनाव भी संपन्न हुए हैं, एक पूर्वी उत्तर प्रदेश में आजमगढ़ में और एक पश्चिमी उत्तर प्रदेश के रामपुर में। दोनों सीटें दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने जीती थी। इस उपचुनाव में जनता जनार्दन का आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को प्राप्त हुआ और दोनों सीटों पर भी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी विजयी हुए।
ज्ञानवापी मामले में केस चलने को लेकर जिला जज की अदालत में अब बारह जुलाई को सुनवाई होगी। बता दें कि आज जिला जज की अदालत में सुनवाई हुई। इस दौरान ज्ञानवापी मस्जिद की देखरेख करने वाली अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी की ओर से अधिवक्ता अभयनाथ यादव ने अपनी अधूरी बहस शुरू की, लेकिन कुछ देर बाद ही जिला जज ने सुनवाई की अगली तारीख तय कर दी और अब इस पर बारह जुलाई को सुनवाई होगी। अयोध्या में बन रहे राम मंदिर की सुरक्षा व्यवस्था हाईटेक होगी। इसको लेकर सी I S F ने प्लान तैयार कर लिया है। ए डी जी की अध्यक्षता में हुई बैठक में सुरक्षा व्यवस्था की तैयारियों को लेकर बैठक हुई, जिसमें सुरक्षा मानकों को लेकर अंतिम मुहर लगाई गई। सहारनपुर में खनन माफिया हाजी इकबाल के घर पर फिर बुलडोजर की कार्रवाई की गई है, जिसमें उसके घर को बुलडोजर से गिरा दिया गया। लगातार हो रही बुलडोजर की कार्रवाई से हाजी इकबाल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। इससे पहले भी इकबाल के ठिकानों पर बुलडोजर से कार्रवाई की गई थी, जिसमें उसके द्वारा बनाई गई तमाम अवैध संपत्तियों को ध्वस्त किया गया। दिल्ली में विधायकों और मंत्रियों की सैलरी को बढ़ाया गया है। पहले विधायकों को बारह हजार सैलरी मिलती थी, उसको अठारह हजार कर दिया गया है। वहीं विधानसभा भत्ता अठारह हजार से बढ़ाकर पच्चीस हजार किया गया है। इसके अलावा वाहन भत्ते को छह हजार से बढ़ाकर दस हजार कर दिया गया है। वहीं टेलीफोन भत्ता आठ हजार से दस हजार कर दिया गया है। इसके अलावा सचिवालय भत्ता दस हजार से पंद्रह हजार किया गया है।
सैलरीज जो हैं सबसे अच्छी सैलरीज हैं। हमें मानते हैं कि कॉरपोरेट के मुकाबले सैलरी तो नहीं दी जा सकती, मगर अच्छी सुविधाएं और एक इज्जत के लायक जो है वो सैलरी दी जानी चाहिए। डेटा ऑपरेटर्स की ज़रूरत अब ज़्यादा दिल्ली में पड़ती है, क्योंकि ज़्यादातर सरकार के काम ऑनलाइन हो गए हैं, जिसके लिए स्कैनिंग करके फॉर्म फिलअप करने पड़ते हैं। विधायकों के कार्यालय में सैकड़ों लोग इन कामों के लिए आते हैं, तो डेटा ऑपरेटर्स जो हैं, डेटा एंट्री ऑपरेटर जो हैं, उसकी संख्या चार करने की बात भी जो है आम आदमी पार्टी और भाजपा के विधायक दोनों ने की है और हमें उम्मीद है कि ये होगा।
उत्तराखंड में भारी बारिश के अलर्ट को देखते हुए पहाड़ों पर सतर्कता बरतने के लिए कुमाऊं के कमिश्नर दीपक रावत ने अधिकारियों को अलर्ट रहने के निर्देश दिए। इसके अलावा बागेश्वर में बिजली प्रभावित इलाकों में बिजली आपूर्ति जल्द सुचारू करने के लिए भी कहा। आपको बता दें, बागेश्वर में बंद सड़कों को खोलने का प्रयास जारी है। इसके अलावा आपदा को देखते हुए सभी जिला अधिकारियों की जिम्मेदारी भी तय की गई है।
कि इसके बड़े क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस हैं बरसात के, कि बरसात अब क्योंकि शुरू हो ही चुकी है। पहला निर्देश तो मेरा यही है कि जहाँ पे आपको पता है कि अक्सर आपदा आती है, आती रहेगी, पहाड़ गिरते हैं, वहाँ पे साइनेजेस मैं देख रहा हूँ कि अभी भी लगते हुए नहीं दिख रहे हैं, और इसमें बड़ी जल्दी अब डिपार्टमेंट्स में भी कार्रवाई करूँगा और डी एम्स की भी जिम्मेदारी तय करूँगा कि वो खुद देखें इसको कि कॉशन साइनेजेस लगे हुए हों। जो स्लाइड जोन निरंतर वाले हैं या नदी नाले निरंतर वाले हैं, उसके आसपास ही अगर कोई दुकान है या ग्राम पंचायत है या कुछ और बॉडी है तो उससे हम अग्रीमेंट्स कर लें कि वो लोग फंसते हैं तो उनको चाय पानी या खाने पीने का सामान ऐन मौके पे ना दौड़ना पड़े उसके लिए, वो वहाँ पे हमें एक तरह से मिल जाए। थर्डली, जो हमारे इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स हैं उसमें फॉरेस्ट के और पुलिस के दोनों के वायरलेस सेट वहाँ पे हों, और रेवेन्यू वाले तो खैर उसको मैन करते हैं, प्रशासन के लोग तो होते ही हैं। कोई भी सूचना अगर मिलती है तो रिएक्शन उस पर जल्दी होना चाहिए। पिछले दिनों अभी नैनीताल में हनुमानगढ़ी पे पहाड़ गिरा था, बाहर गिरा था तो पाँच घंटे में वहाँ पे जे सी बी पहुँची थी। इसमें भी मैंने विभाग का स्पष्टीकरण कॉल किया है, पाँच घंटे का विलंब क्यों हुआ है। विलंब नहीं होना चाहिए, जल्दी क्लियरेंस होना चाहिए।
उत्तराखंड के चमोली में नंदाकिनी नदी में गाय फंस गई, जिसको एन डी आर एफ ने रेस्क्यू कर निकाल लिया। नदी में गाय फंसने की खबर के बाद एन डी आर एफ के जवानों ने ऑपरेशन चलाकर गाय को कड़ी मशक्कत के बाद सुरक्षित नदी से बाहर निकाल लिया। उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की तैयारी पूरी कर ली गई है। इसको लेकर उत्तराखंड भवन में बैठक भी हुई। इस बैठक में you see सी को लागू करने के लिए बनाई गई पांच सदस्यीय कमेटी के लोग शामिल थे, जिसमें रिटायर्ड जज रंजना देसाई समेत अन्य लोग भी शामिल थे।